नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रांट जोते सीक्रेट 19 नवंबर को साल का अंतिम चंद्रग्रहन लगने जा रहा है और मानने ता कि अनुसार चंद्रग्रहन का लगना अच्छा नहीं माना जाता है क्योंकि इससे पिर्थिवी के सभी जीव जन्तूओं पर इसका निगर्टी प्रभाव पड़ता है इसलिए ग्रहन से बशने के लिए कुछ प्रियोग उपाय किये जाते हैं ग्रहन के समय कुछ सुबकारे करना भी वर्जित होता है और इस बार 19 नुवंबर को साल का दूसरा और आखरी चंदर ग्रहन लगने जा रहा है तो साल का चुकी ये दूसरा चंदर ग्रहन है जो सुक्र बार 19 नुवंबर 2021 को लगेगा और ये ग्रहन आनसिक ग्रहन होगा 11 बचकर 32 मिनट से होगी और इसकी समापती साम 5 बचकर 33 मिनट पर होगी यानि सुबह लग रही है दिन के समय इसलिए भारत में ये ग्रहन नहीं दिखाई देगा और हिंदू पंचांग के अनुसार चंदर ग्रहन विक्रम संबत की बात करें तो 2078 में कार्तिक मा की पूर्णीमा के दिन लग रहा है अब ये ग्रहन जो ब्रिसव रासी और कर्तिका नच्छतर में लगेगा तो जो व्यक्ति ब्रिसव रासी के हैं और जिनका जन्म लिफा नच्छतर में खासकर हुआ है ऐसे लोगों पर इस ग्रहन का प्रभाव सबसे ज़्यादा पड़ेगा इसलिए ब्रिस्व रासी कृतिका नच्छतर वाले लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं और उनको बहुत साब्धा नेना है तमाम रास्कियों पर क्या प्रभा पड़ेगा ये भी जानेंगे लेकिन इसके पहले जानने भारत, उत्तरी यूरोप, अमेरिका, पूर्भी एसिया, औस्ट्रेलिया, परसांत महासागर के इलाकों में ये ग्रहन दिखाई देगा और भारत में ये ग्रहन उपचाया के रूप में दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक काल माने नहीं होगा लेकिन चंदर गहन के समें कुछ ऐसे कार हैं जो नहीं करना चाहिए किसी भी नए काम की सुरुआत ना करे, भोजन बनाने से, खाने से बचे ग्रहन काल में पुजा पाट के काम नहीं किये जाते हैं तुलसी का पौधा भूल करना चुए कोई भी प्रिक्ष को इस समें नहीं चुए तो अच्छा है और ग्रहन काल में तो सोना नहीं चाहिए गर्वती महलाओं को गरहन के समय धारदार वस्तू का प्रियोग भी नहीं करना चाहिए देखिए इस बार का गरहन चुकि गरहन भी तीन तरह के होते हैं उसके बारे में हम फिर कभी बताएंगे लेकिन आप तमाम रासियों पर ये गरहन क्या प्रभाव डालने वाला है आए जानते हैं बिस्तार से तो 19 नुमबर सुकरवार के दिन लगने वाला ये गरहन सबसे पहले मेंस रासि की बात करते हैं आपके लिए चुकि अच्छा है पर उतना भी बहतर नहीं है यानि आपका भाग लगभग 80% साथ देगा पूरा मन लगाकर आप महनत करेंगे और आप अपने कारे छेतर में उन्नती करेंगे हलांकि ये गरहन आपको ट्रांसफर बेगरा के अगले 15 दिन में योग बनाएगा हलांकि आपका काम करने का तरीका बेतर है और धन के मामलों में धीरे धीरे तरक्य करेंगे पारिवारी जीवन ठीक है माता पीदा का साथ मिलेगा और आप अपनी किसी रूची को आगे बढ़ाएंगे आपका जो सौख है ग्रेस्ट जीवन आपका बढ़िया रहेगा जीवन साथी का साथ मिलेगा लब लाइब की बात करें तो उनके साथ बहतर वक्त गुजारेंगे अच्छी बाते होंगी बिसव रासी की बात करते हैं चुकि आपके रासी में ही गरहन लग रहा है इसलिए आपको थोड़ा सा धन के मौमलों में समल के रहना है खर्च समलके करना है थोरा टेंसन देगा ये गरहन हलांकि आप अगर बिदेश से कोई कारोबार करते हैं लंबी दूरी की आत्राइं करते हैं तो आपको फिर यहां पर ठीक है आपके लिए लाब है जो बिद्यार्थें बिसबाले थोरा और मेहनत करें तो आपको मेहनत का फल मिलेगा हलां कि लब रेसंसी बढ़ियां रहेगा अगले 15 दिन तक कोई खास टेंसन नहीं है और सिर्फ अपनी वानी पर क्रोध पर अपनी सोच पर कंट्रोल रखें जो बैपारी हैं कोई भी नया कारे इसमें शुरू ना करें और यह गरहन के पहले तक आप कर सकते हैं पर इ को अपनी लाइफ को जीने का और लव लाइफ भी आपका ठीक रहेगा लेकिन दूसी तरफ रोमांटिक लाइफ में जो से उत्सा है जीवन साथी के साथ रिस्ते बहतर होंगे बस आपको यह ध्यान रखना है कि जो लोग नए ने सौदे में आप जा रहे हैं तो यहां पर ध्यान रखना है नहीं तो चिंता के कारण बनेंगे धन के मौमनों में किसी पर भरुसा ना करें हलांकि आपका इमेज बढ़ियां होगा लोगों पर आप प्रभाव अपना छोड़ेंगे वाहन मसीनरी अगनी का प्रियोग करते समें लाप्रभाही मत कीजिएगा करकरासी नए काम नए बिजनेस डील यह आपको सौगात मिलेगा इस चंद्रगहन से अगले पंदरा दिन में तमाम परिसानियों से निपटने के लिए भी यह समें बढ़ियां है कोई नया ओफर मिलेगा सोचेवे काम शुरू कर दें और आपके आने वाले जो वक्त है काम जल्दी ह पूरे होंगे हलां कि आपका रोज मर्रा के कारे में पूरा करने में कोई खास डिकावट नहीं आएगी तो प्रेम जीवन आपका सामान है जीवन साथी से कोई गलती है तो उन्हें गलती के एहसास कराईए और फिर चीजों को ठीक कीजिए सिंग रासी अगला पंदरा दिन थोड़ा सा मानसिक तनाओ है थोड़ी सी सारेरी कस्ट है लेकिन अगर आप अपने थोड़ा सा कस्ट कोई जैसे की जॉएंट पें एसीटीटी की समस्याद पर ध्यान रखना है कुछ पूरानी गड़े मुर्दे उखर सकते हैं पूरानी बाते परिसान कर सकता है इसलिए कि करके दामपतित जीबन बढ़िया है आपका घीवन साथी हर कदम पर करें तो आप दूसरे से बाते करेंगे एक दूसरे को नौकरी के सिलसले में प्रियास करेंगे तो को प्रियास करेंगे आपको सफलता देगा और अपनी साथी को खुछ Türkiye को चक्कर में खुद तो ऑप की योजना बनाते नजर आएंगे काम के प्रती सोच विचार दोस्तों का साथ मिलेगा और भागे का साथ में बहुत हद तक मिलता दिखता है जो बिजनस मेंने कुछ बड़े लोगों से मिल सकते हैं जीवन साथी के साथ रिष्टे बेतर होंगे छोटे बच्चें के साथ अगले 15 दिन बहुत अच्छा रहेगा हानाकि सरकाई नोक्री करने वाले लोगों के लिए भी बढ़िया है आप अपने सुभाव वानी पर अच्छा से कंट्रोल रखे अपने आचरन को बहतर करें और थोरा सा अपने स्वास्त का ध्यान रखिएगा अपने राज की बात कि किसी से भी सेर ना करें और बेवजा के विवास से दूर रहने का कोसिस करें अगर आपके प्रेम जीवन की बात करें तो वह बढ़िया रहेगा तामपत्ती जीवन भी आपका अच्छा है और इसमें धर्मकारे कीजिएगा बिस्चिक रासी अगले 15 दिनों अगर आप अच्छा होगा तो उनसे आप साब्धान रहें और ना चाहते वे भी दो तरफा चीजों से आपको यहां पर फस नजाइस का ध्यान रखना है थुरा सा स्वास्त का ध्यान रखिए हलां कि जीवन साथी के साथ रिस्ते बढ़िया होंगे लव लाइफ में मजबूती आएग और खुद पर भरुसा करेंगे ना कि किसी अन्ने पर धनूरासी आपके लिए वक्त बढ़िया है मानसिक दवाब में है था आप लेकिन उनसे मुक्ति मिलेगी धन के मामलों में लाव होगा थोड़े खर्चे बढ़ेंगे लेकिन फिर भी काम के सिलसले में आप काफी अच् है और इस समय रिस्तों में मजबूती आएगी बैभाई जीवन में थोड़ा बहुत जीवन साथी का दवाब होगा आपके उपर मकर रासी अगला 15 दिन आपके लिए बढ़िया है ऑफिस में किसी काम को लेकर बे बजह की बातों को खीचने से बचना है आपको बस कुरत पर अगर कंट्रोल रख लें तो बढ़िया नहीं तो गुस्से में काम बिगड़ जाएंगे अगर आप प्रोपर्टी बेगर लेना चाहते हैं तो किसी जरूरत सलाह किसी से ले ले तो बढ़िया रहेगा और धर्म कारे करते इसमें नजर आएंगे अगर आप किसी नए मोटे मोटे रुकाबटे रहेंगे जो आपके मूट को खराब करेंगे लेकिन आप मा की संपत्ती वेगरे से आपको लाब होगा मा से लाब होगा बैपार में दीरे-दीरे सुधार होगा बदलते मौसम के कारण थोरा सा अपने उपर ध्यान दीजेगा अगले 15 दिन स्वास अगर आप बिजनसमेन हैं तो कुछ नया करने के चक्कर में परिसानी में पढ़ जाएंगे इसलिए चला सांथ रहें किसी भी काम का रिजल्ट ना मिले तो परिसान मत होगे क्योंकि आने वाला समय आपके लिए उत्तम है फिलाल आप से विदा लेंगे